Hey guys, welcome to defence spectrum. क्या आप ये बता सकते हैं कि ये वाली जो इमेज है इसमें 90 डिग्री बन रहे हैं, दो मिरर रखे हैं, कि ये मिरर है और एक ये मिरर है। यहाँ पे अगर यहाँ पे एक इमेज रखी हुई है तो उसकी कितनी इमेजेस बनेंगी? 60 डिग्री एंगल है, दो मिरर रखे हुए हैं सिक्स सिक्सटी डिग्री एंगल पे। यहाँ पे एक इमेज रखी है उसकी कितनी इमेज बनेगी? 40 डिग्री पे रखे हैं तो क्या इमेज बनेगी? इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं सीडीएस में। चार फिक्स क्वेश्चन हैं ऑप्टिक्स से, तो ऑप्टिक्स को ढंग से पढ़ाऊंगा, ऐसे चुटकियों में आप सारे क्वेश्चन कर लोगे, ठीक है। इसका एक फार्मूला होता है, देखो जो नंबर ऑफ़ इमेजेस होती हैं, नंबर ऑफ इमेजेस, उसका फार्मूला होता है 360 डिग्री अपॉन थीटा माइनस वन, ठीक है। ये फार्मूला जिसको याद है वो सारे क्वेश्चन इस टाइप के सारे क्वेश्चन कर लेता है। तो इसमें डाल दो 360 अपॉन 90 माइनस वन, फोर टाइम, चार में से तीन गया, चार में से एक गया, तीन बचा। इसमें कितनी इमेज बनेंगी? तीन इमेज बनेंगी, ठीक है। इसमें देखो 360 अपॉन 60 माइनस वन, सिक्स जा, सिक्स माइनस वन फाइव, इसमें फाइव इमेज बनेंगी। वैसे इसमें देख लो 360 अपॉन 45 माइनस वन, इसमें कितनी बनेंगी? देखो इसको काटोगे कितना बचेगा, एट माइनस वन सेवन, इसमें बनेंगी सेवन इमेज। तो ये वाले क्वेश्चन, ये तो हो गए सिमेट्री वाले। सिमेट्री मीन्स कि अगर वो एग्जैक्ट बीच में रखी हुई है तब तो आप आंसर निकाल रहे हो फटाफट, एग्जैक्ट बीच में रखी हुई है। अगर वो एसिमेट्रिक रखी हुई है, मतलब ये वाली इमेज यहाँ पे रखी हुई होती है, अब कितनी इमेज बनेंगी, इस टाइप से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है गाइस। तो वो वाले क्वेश्चन देखते हैं कैसे होते हैं। देखो पहले तो मैं सिमेट्री और सिमेट्री में आंसर अंतर बता देता हूँ। देखो क्या चीज़ होती है, जैसे दो मिरर हैं, एक मिरर ये है, दोनों को ऐसे इस साइड में ये क्या कर रहा हूँ, ये पॉलिशिंग होती है, ठीक है ना गाइस, इतना तो आपको पता ही होगा। खैर देखो अगर सिमेट्री मतलब वो अगर इमेज एकदम बीच में बीच रखी हुई है, एकदम मतलब जहाँ से इसका सेंटर जा रहा है वहीं पर रखी हुई है। एसिमेट्री क्या होता है, जैसे कि अगर वो इमेज सेंटर में ना होके, जैसे सेंटर वाली लाइन है यहाँ ना होके थोड़ी साइड में रखी हुई है, उसको बोलते हैं एसिमेट्री। तो हमेशा याद रखना, ये नोट डाल के लिख लो या तो फिर एक ऐसे करके लिख लो आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ मैं। ये इसका है कि ऑलवेज इसका जो आंसर होता है, always answer is odd number. क्या? Odd number. Odd number और इवन नंबर तो पता होगा, जो टू के टेबल में आते हैं वो सारे इवन नंबर होते हैं, और जो टू के टेबल से बाहर हैं वो ऑड नंबर होते हैं। इतना बेसिक तो पता ही होगा। खैर चलो आगे चलते हैं। एसिमेट्रिक बोलते हैं उनको जो ऑड नंबर होते हैं, ठीक है। देखो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, समझो एंगल मैंने ले लिया 60 degree, theta equals to 60 degree मान लिया कि ये थीटा 60 डिग्री है और ये इमेज यहाँ रखी हुई है, तो कितनी इमेज बनेगी, मतलब ऑब्जेक्ट है ये, ऑब्जेक्ट यहाँ रखा हुआ है, तो कितनी इमेज बनेगी, फॉर्मूले में डालो, फॉर्मूला सेम है, 360 डिग्री अपॉन 60 माइनस वन, आंसर कितना आ गया, सिक्स माइनस वन, आंसर कितना आ रहा है अब फाइव, तो आंसर क्या आ गया? ऑड। तो ये आंसर तुम्हारा सही है क्योंकि ऑड आंसर आ गया। मैंने बोला एसिमेट्री में हमेशा आंसर, आंसर क्या आएगा? ऑड आएगा, ठीक है। अब देखते हैं थीटा इक्वल्स टू फोर्टी पे, देखो three sixty degree upon forty minus one, zero से जीरो कटा, ये हो गया नाइन माइनस वन। तो आंसर क्या आना चाहिए? नाइन माइनस वन क्या होता है? एट। लेकिन एट आंसर नहीं आएगा यहाँ पे, क्योंकि मैंने क्या बताया था आंसर हमेशा ऑड आता है, तो यहाँ पे ऑड ही आंसर आ जाएगा नाइन। आप अगर गाइस मेरी बात समझ पाए तो समझना कि अगर माइनस करके ऑड आ रहा है तो वेल एंड गुड है, ठीक है। अगर माइनस करके इवन आ रहा है तो वो आंसर नहीं होगा, जो हमने आंसर पहले ही आ चुका है नाइन, तो वही आंसर हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो हमेशा इसका आंसर ऑड आता है। अब कोई बोलेगा यार ये जो चीज़ है इसका कुछ कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया, तो गाइस अगर इसका कॉन्सेप्ट समझना है तो बहुत टाइम टेकिंग है और उसमें बहुत टाइम लगेगा समझाने में, तो आप ये हमेशा याद कर लें कि हमेशा एसिमेट्रिक में होता है तो उसका आंसर ऑड आता है। अब मैं इसको आपको समझाने के लिए मेरे को ट्वेल्थ क्लास का एक प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा कि ऐसा क्यों क्यों होता है, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा अभी। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि हमेशा ऑड आता है, माइनस करके भी ऑड आएगा। अगर माइनस करने से बाद इवन आ रहा है तो वो आंसर नहीं होगा, उसमें से माइनस वन नहीं करेंगे, वो डायरेक्ट ऑड आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतना आगे समझ में, सिमेट्री मैंने पहले ही बता दिया, ठीक है। आगे चलते हैं। और एक ये क्वेश्चन है स्पेशल केस आप बोल सकते हो, अगर तीन मिरर रखे हुए हैं उसमें कितनी इमेज बनेंगी। तीन मिरर रखे हुए हैं इस, इस टाइप से, तीनों सिक्सटी डिग्री के एंगल बना रहे हैं, ठीक है, और बीच में एक इमेज रखी हुई है, तो ऐसे याद रखना ग्यारह ग्यारह बनेंगे। इसको याद कर लो। अगर इसका फॉर्मूला आपको चाहिए तो फॉर्मूला ये है three sixty degree upon theta into two minus one, ठीक है गाइस, ये इसका फॉर्मूला है अगर आपको फॉर्मूला चाहिए तो। लेकिन ये आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए, मैं तो ये बोलूँगा, क्योंकि ये डायरेक्ट आ रखा है कि अगर तीन मिरर हैं और वो सिक्सटी डिग्री एंगल पे रखे हैं तीनों, सिक्सटी डिग्री सिक्सटी मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल टाइप बन रहा है, तो उसमें कितनी इमेज बनेगी, तो आपको ये डायरेक्ट याद होना चाहिए। ये फेवरेट क्वेश्चन है एसएससी का, लेकिन ये सीडीएस में आ सकता है, इसलिए मैं आपको ये अभी बता रहा हूँ, ठीक है। ये एसएससी का है, ये AFCAT में भी आ सकता है, AFCAT में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सूरज की दूरी पूछ लेते हैं AFCAT के एग्जाम में कि सूरज की दूरी कितनी है हमारे अर्थ से, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं AFCAT में जिसके कोई सर पैर नहीं होते, ठीक है ना। तो सीडीएस लेकिन अच्छा एग्जाम है, उसमें बहुत ही अच्छे से आता है। देखो आगे आपको समझ में क्या इमेज बनेगी, फॉर्मूला ये है, ये सब छोड़ो आप, अब चलते हैं आगे। हमारा पूरा ये वाला टॉपिक हो चुका है, मतलब इमेजेस वाला, कितनी इमेज बनती हैं, ये कितना होता है, वो सब हमारा सारा का सारा हो गया है। तो गाइज अब पढ़ेंगे हम मिरर। दो टाइप के मिरर होते हैं, एक होता है कॉनकेव, एक होता है कॉन्वेक्स। देखो केव, केव से क्या लग रहा है, केव आ रहा है ना, केव, केव मतलब ऐसा गुफा टाइप, उसके बाहर कोटिंग होती है, अब कोई मुझसे पूछेगा ये मिरर ऐसा टेढ़ा कैसे हो गया, तो गाइस एक समझ लो एक गोल शीशा था, उसमें से काट के बनाया है, ठीक है। तो इसका एक रेडियस होगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर, मैं सब कुछ बताऊंगा, पहले आप ये देखो। और कॉन्वेक्स में क्या होता है, इस तरीके से इस साइड से कोटिंग होती है, उल्टी साइड से, इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स। अब गाइस मैं आपको इसमें डीप में नहीं घुस रहा हूँ क्योंकि इमेज विमेज कहाँ बनेगी ये सब बहुत ही डीप कॉन्सेप्ट है इसके अंदर। अगर मैं आपको वो सब बताने में चला गया तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इसके जो जनरल साइंस वाले क्वेश्चन है, जो इसमें जनरल साइंस के वाले क्वेश्चन है वो आपको बताऊंगा। पहला क्वेश्चन, इसके यूज़ कहाँ कहाँ यूज़ होता है, केव वाला। हमेशा याद रखना जो केव वाला है इसके अंदर जो बड़ी इमेज बनती है, इरेक्ट एंड वर्चुअल इमेज बनती है, वो दूर वाले ऑब्जेक्ट्स की बनेगी। जो यहाँ पे जब हम एकदम पास से देखेंगे तब इरेक्ट एंड वर्चुअल बनेगी। देखो ये आप सीधा सीधा आप इसके यूज़ याद कर लो गाइस, क्योंकि इसको समझाने के लिए चाहिए टाइम। सेविंग मिरर कहाँ काम आता है, सेविंग मिरर में। दूसरा डेंटिस्ट, ठीक है, और बताओ सर्च लाइट, नोट डाउन कर लेना गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। टॉर्च के अंदर भी काम आता है, ठीक है। और हेडलाइट, हेडलाइट देखिए स्कूटर वगैरह की जो आगे की बाइक वगैरह की जो हेडलाइट होती है। सोलार कुकर, रिफ्लेक्टर, टेलीस्कोप, मतलब यहाँ हर जगह काम आता है ये, ठीक है। ये क्या करता है, जो भी अगर रे आ रही होगी तो उसको ये ऐसे करके फेंक देता है। इस तरीके से आप याद याद कर लो कि सेविंग मिरर में होता है, डेंटिस्ट होती है, search light, headlight, solar cooker और रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप में यूज़ होता है। अब इसके यूज़ बताओ मेरे को, क्या कौन कहाँ कहाँ यूज़ होता है ये वाला कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स जो मिरर है वो केवल इन जगह पे यूज़ होता है। स्ट्रीट लाइट गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। सीडीएस में ज़्यादा वैसे क्वेश्चन नहीं पूछते कि कौन कहाँ इमेज बनेगी, क्योंकि वो एनडीए वगैरह में बहुत पूछते हैं, लेकिन ये सीडीएस की बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्ट्रीट लाइट, साइड मिरर किसका, बाइक का या फिर कार का, ठीक है ना। और जो रोड साइड के आपने देखा होगा, रोड साइड पे भी मिरर होते हैं कुछ कुछ, जैसे एक मोड़ आ रहा होता है तो यहाँ पे एक मिरर लगा हुआ होता है गोल गोल सा, तो रोड साइड मिरर, ठीक है गाइस। तो ये तीन ही जगह काम आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये भी। तो आप एक याद कर लो, दूसरा का याद करने की जरूरत नहीं है, मैं तो सिर्फ इसको याद कर लेता हूँ। कौन, वैक्स को। स्ट्रीट लाइट, मेरे को तो वैसे इसका ये इमेज इमेज ही पता है, लेकिन उसमें ना टाइम लगता है एक एक इमेज बनाने में, तो वो आपको डीपली मैं आप कभी और फुर्सत में पढ़ाऊँगा, क्योंकि अभी वो टाइम नहीं है, क्योंकि अभी हम मेरे को हमें पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है। अभी आप सिलेबस के हिसाब से केवल यही इंपॉर्टेंट है कि आप उसका यूज़ याद कर लें। Street light, side mirror, road side mirror, हो गया। आगे चलते हैं।
तो गाइस अब पढ़ेंगे हम लेंसेज। लेंसेज दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉनकेव, एक होता है कॉन्वेक्स। सेम है, यहाँ पे सिर्फ लेंस है, हमेशा याद रखना। यहाँ पे इस तरीके का लेंस बनेगा, ऐसे ऐसे, ठीक है। और ये हमेशा डाइवर्जिंग होता है, मतलब लाइट आएगी तो ये डाइवर्ज कर देगा इस तरीके से, लाइट आएगी और डाइवर्ज कर देगा उसको। और जो ये वाला होता है ये होता है कन्वर्जिंग, लाइट आएगी और उसको कन्वर्ज कर देगा फोकल पे। यार इतनी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको सिर्फ याद करने की जरूरत नहीं है। यहाँ से जो क्वेश्चन आएगा डिफेक्ट ऑफ आई से क्वेश्चन आता है हमेशा, मायोपिया, हाइपरमाइट्रोपिया, यहीं से लोगों को कन्फ्यूज़ करवाने क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। देखो ये इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी फुर्सत में बताएंगे इसको, अभी टाइम नहीं है वो सब करने का, इमेज विमेज बनाने का, ठीक है। सिर्फ आपको जो फैक्चुअल है वो मैं आपको बताता जा रहा हूँ। डिफेक्ट देखो, डिफेक्ट एक होता है मायोपिया, मायोपिया, एक होता है हाइपर मेट्रोपिया। नोट डाउन करते रहना गाइस, हाई मायोपिया और हाइपर मेट्रोपिया। हैंड राइटिंग थोड़ी गंदी आ रही है, मैनेज करना, लेकिन हो जाएगा। देखो इसको याद करने की ट्रिक क्या है, मतलब आपको एक ही बार पढ़ोगे और हमेशा के लिए याद हो जाएगा। देखो मायोपिया छोटा वर्ड है, छोटा वर्ड है मतलब नियर का दिखाई देगा। हाइपरमेट्रोपिया बड़ा वर्ड है तो मतलब फार का दिखाई देगा। ऐसे ऐसे याद कर रखा है मैंने, आसान है ना। हाइपरमेट्रोपिया सॉरी हाँ हाइपरमेट्रोपिया ये रहा, हाइपरमेट्रोपिया बड़ा वर्ड है, फार का दिखाई देगा। मायोपिया छोटा वर्ड है तो छोटा मतलब पास का दिखाई देगा। कितना पास का, लेस देन 25 सेंटीमीटर की बात कर रहा हूँ। और ये फार मतलब ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसको सही करने के लिए ये वाला मिरर होता है। ये वाला कौन सा मिरर है, मैंने अभी बताया था, कॉनकेव। और इसको सही करने के लिए ये वाला मिरर होता है, कौन सा, ये वाला। इसको क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स। मिरर नहीं लेंस, हमेशा याद रखना लेंस होगा, यहाँ पे मिरर मत बोल देना, मैंने अभी जैसे गलती से बोल दिया, लेंस बोलना है आपको, लेंस, ठीक है। लेंस यूज़ होता है यहाँ पे, क्योंकि मिरर तुम्हें तो एक साइड से बंद हो जाएगा तो दिखाई नहीं देगा ना, तो लेंस यूज़ होता है, ठीक है गाइस। इतना आगे समझ में। इसी को अब ये तो दो बीमारी हुई हैं, ऐसी एक और बीमारी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, देखते हैं। देखो गाइस, उसका नाम है प्रेस बायोपिया। प्रेस बायोपिया ये क्या चीज़ है, कुछ नहीं है। आपने शायद कहीं देखा हो कि लोग ऐसे इस टाइप के भी चश्मे पहनते हैं जिसमें नीचे उनको इस तरीके का कुछ होता है, ऐसे जब वो किताब पढ़ने के लिए होता है तो वो नीचे ये वाला होता है और ऊपर वाला ये होता है। जो किताब पढ़ने वाला है मतलब यहाँ पे मैं तो इसको ऐसे रखता हूँ सी वी, सी वी, ऊपर सी होता है मतलब कॉनकेव, नीचे क्या होता है वैक्स, कॉनकेव, नीचे क्या होता है कॉन्वेक्स।
हमेशा याद रखना गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, हमेशा पूछता है वो, ठीक है। और इसकी पावर क्या होती है, नेगेटिव, इसकी पावर क्या होती है, पॉजिटिव। एक बार ये वाला क्वेश्चन भी आ रखा है, हो गया याद। इसको बोलते हैं, ये बूढ़े लोग ज़्यादातर होता है, मतलब उनकी आँख पास की भी नज़र कमज़ोर हो जाती है और दूर वाली कम मतलब नज़र भी कमज़ोर हो जाती है। आगे सुन में आगे चलते हैं। तो एक बार मैं आपको रिवाइज़ करवा देता हूँ कि मैंने क्या क्या पढ़ा दिया। मैंने बहुत कुछ पढ़ा दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें। देखो, नंबर ऑफ़ इमेज निकालनी आती है, फॉर्मूला याद होना चाहिए, नंबर ऑफ़ इमेज पक्का आता है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगर वो एसिमेट्रिक है, एक बार तो मैंने सिमेट्रिक बता दिया, सिमेट्रिक मैंने बता दिया, एक बार एसिमेट्रिक है तो क्या होता है, ठीक है, वो मैंने आपको बताया। फिर मैंने जब तीन मिरर खड़े होंगे तो क्या वैसे बनेगा, उसका मैंने बताया, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने बढ़ाए मिरर, मिरर क्या, कॉनकेव, कॉन्वेक्स, इनके यूजेस, यूज़ बहुत आते हैं एग्जाम में, ये कौन सा कहाँ पे यूज़ होता है। तो ये वाले तीन याद रखो, ये वाले याद करने की जरूरत नहीं है एग्जाम में, जब ये तीन याद हैं तो बाकी बचे हुए यहाँ पे होंगे, याद करने का ट्रिक है ये। Convex, street light, side mirror, road, मतलब तीनों के तीनों रोड पर ही हैं। देखो रोड जा रही है, ऐसे याद रख लो, यहाँ पे स्ट्रीट लाइट में भी यूज़ होता है, गाड़ी बना लो, गाड़ी के साइड वाले मिरर में यूज़ होता है, और एक यहाँ पे बना लो, मतलब जहाँ पे मोड़ आता है वहाँ पे भी खड़ा होता है। तो तीनों जगह मिरर आसपास ही है, रोड पर ही है, और ये वाले बाकी जगह। हेड, बस यहाँ रखना, हेडलाइट जो स्कूटर की हेडलाइट होती है या फिर बाइक की हेडलाइट, वहाँ पे कॉनकेव होता है, यहाँ पे कॉन्वेक्स होता है। कौन से में, ये वाला स्कूटर वाले में कॉनकेव होता है। मतलब मैं तो बस बता रहा हूँ आपको, एक रिवीजन टाइप चल रहा है अभी। फिर आगे चलते हैं। फिर मैंने ये बताया कि कौन सा कन्वर्जिंग होता है, कौन सा डाइवर्जिंग होता है। उसके बाद दोनों बीमारी बताई, मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया। पास छोटा वर्ड है तो पास का दिखाई देगा, बड़ा वर्ड है तो दूर का दिखाई देगा। अगर दोनों बीमारियाँ हैं तो ये हो गया। ये आपका ऑप्टिक्स का एक वीडियो है, पार्ट वन है, इसका पार्ट टू आएगा, वो भी आप देखना। उसमें मैं बताऊंगा रिफ्रैक्शन क्या होता है, रिफ्रैक्शन क्या होता है, और मतलब स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होती है, वो क्या कौन कौन से फिनोमिनाज होते हैं उसके अंदर, वो सारे के सारे नेक्स्ट पार्ट में। और एक और ऐसे टॉपिक्स हैं, रेनबो जैसे बनता है, टी आई आर होता है, मतलब ये वाले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक छूट गए हैं। ये नेक्स्ट स्नेल्स लॉ क्या होता है, वो सब मैं नेक्स्ट टॉपिक मतलब नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगा गाइस, ठीक है। थैंक यू, लाइक और सब्सक्राइब करके जाना गाइस, बहुत मेहनत चल रही है आपके लिए।